दोस्तों, Redmi ने रिसेंटली Redmi Note 9 लॉन्च किया था और हम वेट कर रहे थे सिर्फ उस डिवाइस का नहीं और एक डिवाइस का और एक ब्रांड से जो सबसे कॉम्पिटिटिव ब्रांड है Redmi के अगेंस्ट ही Realme की तरफ से Realme 6i भी अब लॉन्च हो गया है। ये है Realme 6i और ये क्या अलग स्पेक्स ला रहा है Realme 6 से अगर हम कंपेयर कर रहे हैं इसको, और क्या डिफरेंसेस रहेंगे इसके और Redmi Note 9 के, क्योंकि Redmi Note 9 को प्राइसिंग तो हमें ऑलरेडी पता चल चुका था। 12,000 का इसका स्टार्टिंग प्राइस था, 15,000 था उसके हाईएस्ट वेरिएंट का। Realme 6i के प्राइस का हम वेट कर रहे थे और मुझे जब ये वीडियो बना रहा हूँ इतना आइडिया नहीं है तो आप डिस्क्रिप्शन देख लीजिए प्राइसिंग के लिए, बट मैं होप कर रहा था कि इसका प्राइस 13,000 के आसपास हो, क्योंकि सबसे बड़ी बात ये रहेगी कि Realme ने अभी भी इसमें Realme 6 से जो प्रोसेसर का चेंज है वो नहीं किया है। तो अच्छी बात है कि आपको यहाँ पर Helio G90T chipset मिल रहा है जो गेमिंग के लिए one of the best mid range chipsets हम कह सकते थे। स्मूथ और एक्सट्रीम काफ़ी स्मूथली चल रहा था उस डिवाइस पे Realme 6 में और इवन Redmi Note 8 Pro में। तो Realme ने एक बहुत अच्छी बात यहाँ पर, मतलब एक अच्छी चीज़ की है कि चिपसेट को रिटेन किया है। बाकी थोड़े चेंजेस रहेंगे ही। क्यों चेंजेस रहेंगे, इसकी, इसका मेन रीज़न ये है कि प्राइस को थोड़ा कम रखने के लिए। Realme 6 का प्राइस अभी रिसेंटली बढ़ गया था, अगर आपको ना पता हो तो स्टार्टिंग प्राइस था पहले 13,000 के आसपास, अभी 15,000 हो गया है। उसके दो रीजंस थे, कंपनी ने जैसे कहा कि एक तो जीएसटी में चेंजेस आ गए थे और एक बड़ा चेंज था कि डॉलर की प्राइसिंग चेंज होती है, तो जब भी आप इंपोर्ट करते हो पार्ट्स और जो भी इसके कंपोनेंट्स तो उसकी प्राइसिंग ज़्यादा होती है। तो अब Realme 6 का बेस वेरिएंट 15,000 में है, तो मैं उम्मीद करता हूँ कि ये 13,000 के आसपास आ जाए Realme 6i का प्राइस, बट लेट्स सी, आप डिस्क्रिप्शन चेक कीजिए, आपको प्राइसिंग की पता चल जाएगा। अब यहाँ पर इसके क्या मेजर फीचर्स रहेंगे। पहली बात, ये Realme 6 से ज़्यादा फ़र्क नहीं ला रहा। पहली बात तो मेजर यहाँ पर पॉइंट ये रहेगा कि ये आ रहा है फुल एच डी डिस्प्ले के साथ, that too with the 90 hertz refresh rate. तो वो रिफ्रेश रेट भी यहाँ पर आपको अवेलेबल है, तो आप यूज़र एज ए यूज़र आप उसको स्विच कर सकते हो ना 60 और 90 के बीच में, या इंटेलिजेंट स्विच में छोड़ सकते हो कि खुद ही फ़ोन डिसाइड कर ले कब इसको 60 हर्ट्ज़ पे रहना चाहिए, कब 90 हर्ट्ज़ पर जाना चाहिए, बेटर परफॉर्मेंस के लिए या बेटर, uh, यूजेबिलिटी के लिए। अगर आपको यूज़र एक्सपीरियंस अच्छा चाहिए, स्मूदर चाहिए, तो वो खुद ही आपको इंटरफेस में 90 हर्ट्ज़ कर देगा उसको। और चिपसेट में मैंने जैसे कहा था, there is no difference, Helio G90T अभी भी है, बट एक दिक्कत की बात पहले भी Realme 6 में थी कि वो चिपसेट काफ़ी हीट होता है, तो Realme 6 भी काफ़ी हीट हो रहा था। और हमारा main point against the Redmi Note 8 Pro यही था कि Redmi Note 8 Pro में आपको लिक्विड कूलिंग का जो, अ, फीचर दिया गया था उससे थोड़ा डिवाइस कूलर था जब हम उसको Realme 6 से कंपेयर कर रहे थे, मगर यहाँ पर वो नहीं है। तो लेट्स सी क्या होगा। और बैटरी में भी कोई फ़र्क नहीं है, four thousand three hundred M H battery. So basically अगर हम बात करेंगे, दो मेजर यहाँ पर चेंजेस रहेंगे। एक तो रहेगा चौंसठ मेगापिक्सल का कैमरा निकाल के 48 मेगापिक्सल कैमरा अब रियलमी दिया है। तो मतलब नॉट अ मेजर चेंज. अगर आप कैमरा में इतना इंटरेस्ट नहीं रखते हैं, आप गेमर में, गेमिंग में ज़्यादा इंटरेस्ट रखते हैं, तो आपके लिए ज़्यादा मैटर नहीं करेगा, क्योंकि जो यहाँ पर 48 मेगापिक्सल कैमरा है वो भी इतना फ़र्क नहीं लाने वाला। मतलब रेजोल्यूशन में चेंज है, अपर्चर साइज ऑलमोस्ट सेम है, तो लाइट जो इंटेक होती है वो सिमिलर रहेगी, मगर हाँ डिफरेंस तो थोड़ा रहेगा, फिर भी not a huge compromise I would say. और एक बात यह है कि जो 30 वॉट का यहाँ पर फ्लैश चार्ज का सपोर्ट है, वो 30 वॉट का चार्जर आपको बॉक्स में नहीं मिल रहा है। रियलमी इसमें 20 वॉट का चार्जर दे रही है, तो वो भी एक प्राइस कट यहाँ पर आ, करने में मदद कर रहा है। वो दो ही मेजर चेंजेस है। अगर हम पूरे के पूरी स्पेक शीट को देखें तो Realme 6 और 6i में ज़्यादा डिफरेंसेस है ही नहीं, ये दो ही मेजर चेंजेस है। अब बॉक्स पैकेज जैसे रियलमी के हर बॉक्स पैकेज में होता है सिमिलर है, एक येलो काइंड ऑफ यहाँ पर थीम दे दिया है। और यहाँ पर आ, मतलब वैसे तो रिटेल प्राइस यहाँ पर पंद्रह हज़ार मेंशन किया गया है बॉक्स के ऊपर, एंड ये वेरिएंट रहेगा four four G B RAM sixty four G B storage वाला, तो वो यहाँ पर आप ध्यान में रखिए। पंद्रह हज़ार बॉक्स पर है, तो मैं होप करता हूँ ये तेरह हज़ार में आए, अगर आएगा तो काफ़ी अच्छा एक प्राइस कह सकता हूँ मैं। और ये एक्लिप्स ब्लैक वेरिएंट है, तो आप बॉक्स ओपन करते हैं और देखते हैं क्या मिल रहा है आपको बॉक्स के अंदर। पहली बात, this section has the SIM ejector tool और let's embrace a new journey, जो मैसेज हर बार रियलमी देता है। तो सिम इजेक्टर टूल यहाँ पर पहले दिया है, उसके बाद यहाँ पर वो जो ट्रांसपेरेंट रबर कवर होता है वो भी यहाँ पर रियलमी ने दे दिया है फ़ोन के प्रोटेक्शन के लिए। और वैसे पीछे तो है तो plastic bag, but still it's always needed कि ज़्यादा स्क्रैचेस ना लगे, तो वहाँ पर कवर जैसे हर ब्रांड अभी आजकल दे रहा है तो वो तो है ही। सेफ्टी गाइड और क्विक स्टार्ट गाइड ये दोनों भी यहाँ पर आपको उसी बॉक्स के अंदर मिल रहे हैं। अब डिवाइस को बाहर निकालते हैं। ये मैं डायरेक्टली अनबॉक्स कर रहा हूँ, सो मैंने सेटअप नहीं किया, कुछ नहीं किया, अभी करेंगे साथ ही साथ हम। और एक्लिप्स ब्लैक एक kind of a refreshing change है। क्यों? क्योंकि आजकल हमने ज़्यादा ब्लैक डिवाइसेस देखे नहीं है मार्केट में, ऑलमोस्ट सारे के सारे ब्लू या ग्रे उस साइड चले गए हैं और वाइट काफ़ी कॉमन हो गया है। तो this is black with kind of a gradient जो हर बार रियलमी लाता है। थोड़ा सा यहाँ पर ऐसे लग रहा है कि हाँ एक kind of a gradient finish है, बट ज़्यादा फर्क भी नहीं है। मतलब जो प्लेन ब्लैक होता है उससे ज़्यादा फर्क नहीं है। यहाँ आप नीचे से देख रहे हो कि एक कॉमेट काइंड ऑफ प्रोजेक्शन है, तो वो एक यहाँ पर black is a refreshing change, but otherwise Realme 6 से ज़्यादा इसमें फ़र्क नहीं है डिज़ाइन में, क्योंकि कैमरा को जो प्लेसमेंट और अरेंजमेंट है वो साइड की तरफ ऊपर है और 64 मेगापिक्सल से यहाँ पर 48 में शिफ्ट कर दिया गया है, तो no other difference design wise. वैसे आगे भी अगर आप देखो तो सिंगल कैमरा दिया गया है जो पंच होल कैमरा है, और नीचे की तरफ यहाँ पर माइक्रो यूएसबी नहीं है, अच्छी बात है, यूएसबी टाइप सी है, and 3.5 mm headset jack, speaker grill and microphone. ऊपर की तरफ ईयर पीस ग्रिल है बट यहाँ पर सेकेंडरी माइक्रोफोन मुझे तो नहीं दिख रहा। और फिंगरप्रिंट सेंसर साइड माउंटेड है जो पावर बटन के साथ आता है। लेफ्ट की तरफ आपको वॉल्यूम रॉकर बटन दिखेंगे और dedicated micro SD card slot के साथ ये सिम का एरिया यहाँ पर आपको मिल जाएगा। अब जल्दी से इसको सेटअप कर देता हूँ और साथ ही साथ जब सेटअप चल रहा है मैं आपको बाकी एक्सेसरीज भी दिखा दूँ कि क्या क्या यहाँ पर आपको मिल रहा था। और जैसे मैंने बताया this is the traveller adapter, five E four A का ट्रैवलर अडेप्टर यहाँ पर रियलमी दे रहा है। It's not the five E six A thirty watt, it's twenty watt. तो वो एक फ़र्क है, बॉक्स के अंदर आपको ट्वेंटी वॉट का चार्जर मिल रहा है। सो, अगर आप अलग से अगर खरीदना चाहोगे आगे जाके थर्टी वॉट का चार्जर अलग से आपको जाके लेना पड़ेगा, क्योंकि यहाँ पर थर्टी वॉट का चार्जर आपको बॉक्स में नहीं मिल रहा है। उसके साथ साथ एक यूएसबी टाइप सी का यहाँ पर केबल दिया गया है बॉक्स के अंदर। बाकी कोई एक्सेसरीज नहीं है। बाकी वैसे में मतलब होती भी क्या है, एक तो होना चाहिए ईयरफोन्स, बट वो कभी भी आजकल हम किसी ब्रांड से नहीं देख रहे हैं। तो everything else is good enough. सब कुछ बॉक्स में जो था यही है। ट्वेंटी वॉट का चार्जर फिर से याद रखिए, ट्वेंटी वॉट का चार्जर एक चीज़ यहाँ पर रहेगी फ़र्क, मतलब Realme 6 और Realme 6i में I would say not a big compromise, क्योंकि मतलब twenty watt is still fast enough. बाकी ब्रांड से भी हम देख रहे हैं, अगर हम कंपटीशन की ही बात करें, ये है Redmi Note 9 और Redmi Note 9 में भी आपको 18 वाट का फास्ट चार्जिंग मिल रहा है और 22.5 वाट का चार्जर आपको बॉक्स के अंदर मिल रहा है, क्योंकि मीडियाटेक की तरफ से आते हैं वो वाले चार्जर के स्टैंडर्ड, तो ऑब्वियसली वो आपको वहाँ पर दिखेगा। So I would say not a big difference as well. और 20 वाट चार्जिंग में भी आपको अच्छे से आपका काम चल जाएगा। फास्ट चार्जिंग तो है ही, स्पीड में थोड़ा फ़र्क है बट फास्ट चार्जिंग है वो। तो अब एक बार ये सेटअप हो जाए तो आपको मैं इसका इंटरफेस भी दिखा दूं। ये रहेगा Realme UI, which kind of जब से Realme UI आया है Realme की तरफ से, पहले तो कलर ओएस था, Realme UI जब से आया है it's based on Android 10, वो सबसे अच्छी बात है। I personally like Realme UI for the fact that it has a much cleaner UI। तो ये है Realme UI और इसमें काफ़ी मतलब प्री इंस्टॉल एप्लीकेशंस तो आएंगे जिसमें से आप डिलीट भी कर पाओगे अगर आपको जो कोई एप्लीकेशन नहीं चाहिए तो। अगर आप किसी ऐप को डिलीट करना चाहते हो आप कर सकते हो डिलीट, जैसे ओ रोमिंग जैसा एप्लीकेशन हो गया, हॉट गेम्स का जो शॉर्टकट है वो डिलीट कर सकते हैं। एफ एम रेडियो प्री इंस्टॉल है यहाँ पर और ये six and sixty four G B का जो वेरिएंट है उसमें मैं आपको स्टोरेज दिखा दूँ कि कितनी आपको स्टोरेज यहाँ पर मिल रही है। तो सिक्सटी फोर जी बी में से twelve point four G B is used and कुछ फिफ्टी टू जी बी के आसपास यूजर को मिल जाएगा फॉर द यूसेज। एंड ये रहेगा फोर जी बी रैम वेरिएंट और फिंगरप्रिंट सेंसर साइड में दिया गया है with the power button. And gaming के लिए जैसे मैं कह रहा हूँ, यहाँ पर आपको गेमिंग के लिए जो स्क्रीन रिकॉर्डिंग ऑप्शंस होते हैं वो सबसे बेटर होते हैं बाकी सारे ब्रांड से कंपेयर करो तो। The main reason for that is you are getting to record दोनों इंटरनल ऑडियो, उसके साथ साथ माइक्रोफोन का ऑडियो, जो मतलब आपको यूजुअली एंड्रॉयड की तरफ से लिमिटेड होता है, बट रियलमी ने अपने साइड से उसको ओपन कर दिया है। सो, इसलिए जब भी कोई गेमर पूछते हैं कि हाँ मुझे रिकॉर्डिंग के लिए चाहिए एक अच्छा सा डिवाइस, तो तब मैं रियलमी के डिवाइसेस ही रिकमेंड करता हूँ। अब कैमरा एप्लीकेशन की अगर बात करें, कैमरा में आपको जैसे मैंने कहा था कि 64 के बदले इस बार 48 मेगापिक्सल का यहाँ पर एक कैमरा मिल रहा है। तो ये इसका कैमरा का इंटरफेस रहेगा और इंटरफेस में आप देख सकते हो पोर्ट्रेट मोड है 48 मेगापिक्सल का डेडिकेटेड मोड है और ये time lapse, ultra macro, slow motion and expert mode भी आपको मिल रहा है। और सेल्फीज के लिए 16 मेगापिक्सल का यहाँ पर सेल्फी कैमरा मिल रहा है। एंड आपको वीडियो रिकॉर्डिंग में क्या मिलेगा, क्या रेजोल्यूशन रहेगा इसका, 4K रेजोल्यूशन आपको यहाँ पर सपोर्टेड है। सो ये एक एडवांटेज रहेगा हीलियो जी नाइन्टी का जब हम कंपेयर करेंगे इसको हीलियो जी एटी फाइव के साथ, जो कि आपको Redmi Note 9 में मिल रहा है। Redmi Note 9 में आपको 4K रिकॉर्डिंग नहीं मिल रहा है, यहाँ पर आपको 4K रिकॉर्डिंग की पॉसिबिलिटी दी गई है। तो ये है मेजर फीचर्स Realme 6i के और ये था एक क्विक अनबॉक्सिंग। इसका फुल रिव्यू हम करेंगे थोड़े दिनों में, इसको प्रॉपर यूज़ करने के बाद। इसके मेन मेरे पास पेन पॉइंट्स पहले थे Realme 6 के, इसके हीटिंग के बारे में ही। तो अगर हीटिंग में कोई यहाँ पर फ़र्क हुआ है या अभी भी ये डिवाइस भी इतना ही हीट हो रहा है, वो हम थोड़े दिन में चेक करेंगे, उसके बाद फुल रिव्यू आएगा। बट यहाँ पर मैं कह सकता हूँ प्राइसिंग के हिसाब से अगर ये तेरह हज़ार के आसपास की प्राइसिंग में आया तो मैं कहूँगा ये एक बहुत अच्छा कंसिडरेबल चॉइस बनेगा because of that chipset. Heat हो रहा है वो अलग बात है, बट चिपसेट की कैपेबिलिटी कितनी है, वो कितना आपको डिलीवर कर पा रहा है परफॉर्मेंस, वो इंपॉर्टेंट होता है। वो तो पक्का यहाँ पर हीलियो जी नाइन्टी कर पा रहा है, जैसे हमने पहले दो डिवाइसेस में देखा था Realme 6 और Redmi Note 8 Pro में। तो यहाँ पर अगर वो सेम रहेगा या नहीं, वो हम बताएंगे आपको हमारे फुल रिव्यू में और थोड़े कंपैरिजन भी हम करने वाले हैं जल्दी इसका, तो इसके लिए स्टे ट्यून्ड रहिएगा। और इस वीडियो में इतना ही। इस वीडियो को लाइक करना ना भूलें, शेयर करना ना भूलें एंड सब्सक्राइब कीजिए Gizmo Times Hindi को। देखने के लिए धन्यवाद, मिलते हैं आपको अगले वीडियो में।